हेलो फ्रेंड्स, हमारा आज का टॉपिक जो डिस्कशन का है वह है SCIENCE CLUB. इसे हिंदी में विज्ञान क्लब कहते हैं। आज हम इसके मुख्य उद्देश्यों, इसके संगठन और इसके महत्व के बारे में चर्चा करेंगे। तो आइए शुरू करते हैं SCIENCE CLUB के बारे में। तो SCIENCE CLUB वास्तव में है क्या? अगर इसको देखा जाए ब्रॉडली तो SCIENCE CLUB एक स्कूल में या कॉलेज में स्टैब्लिश होने वाला वो क्लब है डिपार्टमेंट ऑफ साइंस मैथमेटिक्स के थ्रू जिसे स्टैब्लिश किया जाता है। और इसका मेन जो उद्देश्य होता है वह उद्देश्य होता है विद्यार्थियों के अंदर उनके वैज्ञानिक दृष्टिकोण को, वैज्ञानिक अभिव्यक्ति का विकास करना और उन्हें विज्ञान से संबंधित कार्य करने के लिए उपयुक्त अवसर प्रदान करना, ये इसका मुख्य उद्देश्य है। तो आइए इस पर चर्चा करते हैं कि SCIENCE CLUB होता क्या है। A SCIENCE CLUB provides an opportunity to students to express their creative abilities in the field of science. विज्ञान के क्षेत्र में अगर कोई बच्चा कोई सृजनात्मक अपना कार्य करना चाहता है तो उनकी सृजनात्मकता को प्रूफ करने के लिए जो एक प्लेटफॉर्म की तरह काम करता है वो होता है SCIENCE CLUB. ये लर्निंग बाय डूइंग के प्रिंसिपल पर काम करता है, क्योंकि इसमें जो बच्चे होते हैं वो बच्चे किसी भी एक्टिविटी को या एक्सपेरिमेंट को या किसी प्रोजेक्ट को खुद करके उसको कंप्लीट करते हैं। तो ये साइंस का जो बेसिक प्रिंसिपल है लर्निंग बाय डूइंग उस पर फोकस करता है कि इसमें विद्यार्थी सभी कार्य को अपने स्वयं के द्वारा या अपने साथियों के समूह के द्वारा खुद करके कोशिश करते हैं। टीचर उनको सपोर्ट करने का काम करता है, टीचर एक फैसिलिटेटर का काम करता है, रिसोर्सेज प्रोवाइड करने का काम करता है, लेकिन मेनली जो एक्टिविटीज होती हैं वो स्टूडेंट के थ्रू कंडक्ट कराई जाती हैं और स्टूडेंट फ्री होते हैं इसमें साइंस से रिलेटेड एक्टिविटी करने के लिए। उनमें किसी भी प्रकार का उन पर कोई बाउंडेशन नहीं होता है। वो अपने मन के हिसाब से, अपनी ज़रूरत के हिसाब से, अपने इंटरेस्ट के हिसाब से एक्टिविटीज़ को कंडक्ट कर सकते हैं। According to Davis, the future of India belongs to youth and science. Therefore there should be a vast place of SCIENCE CLUB the school curriculum. Davis ने अपनी डेफिनेशन में कहा कि अगर हम इंडिया के भविष्य की बात करते हैं तो भारत का जो भविष्य है वो उसकी युवा शक्ति और विज्ञान इन दोनों के हाथ में है। और जब आप विज्ञान की बात करते हैं तो इस, इसमें विद्यालय के जो करिकुलम है, स्कूल करिकुलम है, उसमें SCIENCE CLUB इस साइंस को प्रमोट करने में बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। SCIENCE CLUB एक ऐसी जगह है जो स्टूडेंट्स को इंडिपेंडेंटली काम करने के लिए प्लेटफॉर्म देती है या इंडिपेंडेंटली वो अपने आइडियाज को और एक्सपेरिमेंट को कंडक्ट कर सकते हैं उस SCIENCE CLUB के अंदर। SCIENCE CLUB provide a platform to carry out various activities such as organizing science exhibition, science fair, science congress, guest lectures, arranging workshop, field trips, etc. The club activities are organized by the students and, and for the students. It is considered as backbone of the activities in the area of science. अगर हम इसको शॉर्ट में देखें, इन ब्रीफ अगर हम इसको देखते हैं कि SCIENCE CLUB क्या काम करता है, तो SCIENCE CLUB जो है वो डिफरेंट टाइप की साइंस एग्जीबिशन को ऑर्गेनाइज करने का या साइंस फेयर को, विज्ञान मेले जो लगते हैं उनको ऑर्गेनाइज करने का, साइंस कांग्रेस या कोई स्पेशल पर्सन्स के थ्रू ये गेस्ट लेक्चर्स को ऑर्गेनाइज कराया जा सकता है किसी विशेष टॉपिक्स को लेकर के, या साइंस डे का स्पेशल डेज जो होते हैं उनका ऑर्गेनाइजेशन कराया जा सकता है। जैसे ओजोन लेयर है वो सिक्सटीन सितंबर को होता है, उसके ऊपर कोई कार्यक्रम करवाना है, या साइंस डे जो अट्ठाईस फरवरी को होता है उसके ऊपर कोई कार्यक्रम करवाना है। साइंस से रिलेटेड जो भी एक्टिविटीज़ हैं या जो स्पेशल डेज है उनको सेलिब्रेट करना, गेस्ट लेक्चर अरेंज करवाना, वर्कशॉप रखना, सेमिनार करवाना, फील्ड ट्रिप ऑर्गेनाइज करना, साइंस फील्ड में जितने भी काम होते हैं वो SCIENCE CLUB करवाता है। और इसमें सबसे ज़्यादा जो फोकस करने वाली बात है वो ये है कि जो मेनली एक्टिविटीज़ हैं वो स्टूडेंट्स के लिए द्वारा ही ऑर्गेनाइज कराई जाती हैं और स्टूडेंट्स के लिए ऑर्गेनाइज कराई जाती हैं। क्योंकि जो स्टूडेंट्स के द्वारा ऑर्गेनाइज कराई जा रही हैं तो एक प्रॉपर कमिटी होती है, जो वर्किंग कमिटी होती है, जिसमें डिफरेंट डिफरेंट पोजीशंस होती हैं, वो लोग अपने टास्क को पूरा करते हैं और स्टूडेंट्स के लिए एक्टिविटीज़ को कंडक्ट कराते हैं। तो हम ये कह सकते हैं कि ये जो साइंस के एरिया में एक्टिविटीज़ को अगर हम कंडक्ट कराना चाहते हैं, अगर हम एक्टिविटी बेस्ड साइंस को स्कूल में अप्लाई कराना चाहते हैं, तो SCIENCE CLUB उसमें एक बैकबोन की तरह काम करता है। क्योंकि आज हम चाइल्ड सेंटर्ड अप्रोच की तरफ आगे मूव कर रहे हैं और हम आ, कोशिश करते हैं कि जो साइंस है वो एक्टिविटी बेस्ड फॉर्म में समझाई जाए या लर्निंग बाय डूइंग के प्रिंसिपल को फॉलो किया जाए साइंस में। तो इन दोनों प्रिंसिपल को ध्यान में रखते हुए, इन दोनों अप्रोच को ध्यान में रखते हुए बेसिकली SCIENCE CLUB एक मेन रोल प्ले करता है, एक बैकबोन की तरह काम करता है, जिसके थ्रू हम डिफरेंट टाइप की एक्टिविटीज को ऑर्गेनाइज करवा सकते हैं। अब हम आगे बात करते हैं कि मेन ऑब्जेक्टिव क्या है, किन उद्देश्यों को ध्यान में रखकर SCIENCE CLUB की स्थापना की जाती है स्कूल में। तो पहला इसका जो है to generate interest and awareness in science. बच्चों को विज्ञान में उनकी रुचि पैदा करना, उनकी जो है वो उनको सचेत बनाना विज्ञान के बारे में, दैनिक जीवन के उनका जो विज्ञान है, डेली लाइफ साइंस है, उनके बारे में उनको अवेयर करना, ये पहला उद्देश्य है। दूसरा है to inculcate spirit of scientific inquiry. Scientific inquiry का मतलब होता है किसी भी तथ्य को जानने के लिए क्रमबद्ध रूप में या सुनिश्चित तरीके से आगे बढ़ना। वो प्रक्रिया वैज्ञानिक जो है पृच्छा या वैज्ञानिक पूछताछ कहलाती है। इंक्वायरी यहाँ पर इन्वेस्टिगेशन से रिलेट करता है कि अगर आप साइंटिफिक वे में किसी प्रॉब्लम को सॉल्व करते हो तो वो जो प्रोसेस होता है वो साइंटिफिक इंक्वायरी कहलाता है और स्टूडेंट्स के अंदर इसी भावना का विकास SCIENCE CLUB करे, ये ऐसा उद्देश्य में रखकर किया जाता है।
थर्ड जो मेन ऑब्जेक्टिव है वो है to develop habit of reading supplementary materials and self study. यहाँ SCIENCE CLUB के अंदर बच्चों को रेफरेंस मटेरियल भी मिलता है, कोई आ, केवल उनकी टेक्स्ट बुक जो है साइंस की, उसके अलावा अगर वो एक्स्ट्रा बुक्स पढ़ना चाहते हैं या कुछ एक्स्ट्रा मटेरियल उनको चाहिए अपने किसी पर्टिकुलर प्रोजेक्ट को पूरा करने के लिए, तो वो उन्हें यहाँ पर अवेलेबल होता है। इसी के साथ साथ वो सेल्फ स्टडी भी वहाँ पर बैठ के कर सकते हैं। अगर वो प्रॉपर प्लेस चाहते हैं कि साइंटिफिक एनवायरनमेंट में वो पढ़ें तो वो वहाँ पर भी सेल्फ स्टडी कर सकते हैं। ये इसका एक ऑब्जेक्टिव है। फोर्थ इसका ऑब्जेक्टिव हमने लिया है to help to help in developing skills related to certain vocations. विभिन्न प्रकार के व्यवसायों से संबंधित कुछ कौशल का विकास करना। जैसे हम जानते हैं कि आज हम स्किल बेस्ड एजुकेशन की तरफ मूव ऑन कर रहे हैं, तो जहाँ स्टूडेंट के अंदर डिफरेंट टाइप की स्किल्स को डेवलप करने की बात करती है, डिफरेंट टाइप के वो अपने वोकेशंस को किस तरीके से स्किल के थ्रू आगे बढ़ा सकते हैं। साइंस की अगर हम बात लेते हैं तो इलेक्ट्रिक इंजीनियरिंग, मैकेनिकल इंजीनियरिंग या छोटी छोटी चीज़ों को रिपेयर करना, या उससे वो किस तरीके से अपने फ्यूचर में उसको यूज़ ले सकते हैं अपनी उस स्कूल को अपने जॉब के लिए या अपने सोर्स ऑफ अर्निंग के लिए, इसके लिए उनको प्रिपेयर करना, ये इसका एक उद्देश्य है। नेक्स्ट है to help student to relate classroom learning with reality outside. दैनिक जीवन के विज्ञान को किताबों से दैनिक जीवन तक जोड़ना। ऐसा नहीं हो कि जो हम पढ़ रहे हैं वो केवल किताबी ज्ञान बनकर रह जाए, वो विज्ञान केवल किताबी ज्ञान हो, ऐसा नहीं है। विज्ञान क्लब का उद्देश्य होता है जो भी चीज़ें आपने क्लास में पढ़ी हैं, बुक में पढ़ी हैं, जो आपका कोर्स है, उस कंटेंट में जो एक्टिविटीज़ दी गई हैं वो एक्टिविटीज़ को आप खुद करके देखिए, ताकि आपको पता चले कि वास्तव में इनका दैनिक जीवन में कहाँ उपयोग किया जा सकता है, कैसे इन्हें काम में लिया जा सकता है डेली लाइफ की प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए। नेक्स्ट इसका ऑब्जेक्टिव है to develop cooperation, coordination and collaboration skills. Students के अंदर चूंकि ये क्लब स्टूडेंट्स के थ्रू ये रन करता है, तो इसमें स्टूडेंट के बीच में कोऑपरेशन, कोऑर्डिनेशन और कोलैबोरेशन स्किल्स जो होती हैं उनको डेवलप किया जा सकता है, ताकि फ्यूचर में जब वो बच्चे बड़े हों तो वो अपनी इन स्किल्स के साथ में अच्छी एक सोसाइटी का निर्माण कर सकें और एक हेल्थी एनवायरनमेंट में वो कॉम्पिटिट करके अपने आप को प्रूफ करते हुए अपनी प्लेस बना सकें। अगला जो इसका उद्देश्य है वो है to encourage healthy competition among student. क्योंकि जब कॉपरेशन और कोऑर्डिनेशन, कोलैबोरेशन के साथ में काम होता है तो जो कंपटीशन भी अगर होता है तो वो हेल्दी कंपटीशन होता है। किसी को नीचे गिराने की कोशिश नहीं की जाती, बल्कि एक दूसरे का साथ लेते हुए आगे बढ़ने का प्रयास किया जाता है। वो हेल्दी कंपटीशन इसमें बच्चों के अंदर उस भावना का विकास करना, ये इसका एक उद्देश्य है। साथ ही साथ स्टूडेंट के अंदर ऑब्जर्वेशन की जो एबिलिटी है उसको डेवलप करना एक इसका विशिष्ट उद्देश्य है, क्योंकि साइंस जो है बेसिकली ऑब्जर्वेशन पर डिपेंड करता है। साइंस का जो मेन काम होता है वो ऑब्जर्वेशन पर ही डिपेंड करता है। ऑब्जर्वेशन में किसी भी चीज़ को कीनली देखा जाता है, बहुत सूक्ष्मता के साथ जांच की जाती है। तो वो एटीट्यूड बच्चे के अंदर डेवलप करना, वो एबिलिटी बच्चे के अंदर डेवलप करना, उसमें SCIENCE CLUB अपनी भूमिका निभाता है।
साथ ही साथ बच्चे के अंदर जो क्रिएटिव आइडियाज़ हैं या स्किल्स हैं, उनको बाहर निकालने के लिए डिफरेंट टाइप की अपॉर्चुनिटीज़ वो प्रोवाइड करता है। अलग अलग तरीके की एक्टिविटीज़ SCIENCE CLUB के थ्रू कराई जाती हैं, जिससे बच्चे क्रिएटिव वे में अपने थॉट्स को शेप देते हैं और उसके बाद हम उनकी क्रिएटिविटी को एनहांस कर सकते हैं इसके थ्रू। और लास्ट में हम बात करेंगे to apply the principles of science in day to day life. जो विज्ञान में थ्योरेटिकल कॉन्सेप्ट्स हैं, उन सबको डे टू डे लाइफ से लिंक करने का एक प्रयास SCIENCE CLUB के द्वारा किया जाता है डिफरेंट एक्टिविटीज को कंडक्ट करा के। तो ये कुछ उद्देश्य हैं जिनको ध्यान में रख करके SCIENCE CLUB के जो है गठन किया जाता है। अब बात आती है कि SCIENCE CLUB कितने प्रकार के होते हैं। तो बेसिकली SCIENCE CLUB दो प्रकार के होते हैं, जनरल SCIENCE CLUB और specialised interest science club. General science club जैसा नाम से पता चल रहा है, सामान्य रूप से विज्ञान से रिलेटेड सभी सब्जेक्ट्स इसके अंदर आते हैं। जैसे बायोलॉजी क्लब हुआ या जनरल SCIENCE CLUB हुआ या फिजिक्स क्लब हुआ, इस तरीके की जो साइंस से रिलेटेड सब्जेक्ट हैं उनसे रिलेटेड जो क्लब्स होते हैं वो जनरल SCIENCE CLUB कहलाते हैं। जबकि स्पेशलाइज्ड इंटरेस्ट SCIENCE CLUB की जब हम बात करते हैं तो ये डिफरेंट टाइप के या स्पेशल जो टाइप के प्रोजेक्ट्स होते हैं या सब्जेक्ट्स होते हैं उनसे लिंक अप होते हैं। जैसे अगर हम बायोलॉजी क्लब की भी बात करते हैं तो बायोलॉजी क्लब अगर पूरा डेवलप हुआ है तो, तो जनरल SCIENCE CLUB के अंदर कहलाएगा। लेकिन अगर बायोलॉजी क्लब के अंदर ही हमने नेचुरल क्लब अलग कर दिया, इको क्लब अलग हो गया, एंटोमोलॉजी क्लब अलग हो गया, या प्लांट वो एनिमल पैथोलॉजी क्लब आपने अलग कर दिया, जो भी आप अलग अलग टाइप के उसी मेन सब्जेक्ट में से डिफरेंट टाइप के स्पेशलाइजेशंस अलग कर देते हैं, वो आपके स्पेशलाइज्ड इंटरेस्ट SCIENCE CLUB कहलाते हैं। तो SCIENCE CLUB बेसिकली दो टाइप के होते हैं, जनरल SCIENCE CLUB और स्पेशलाइज्ड SCIENCE CLUB. स्कूल्स में हमें जनरल SCIENCE CLUB देखने को मिलते हैं, जिसमें इको क्लब और SCIENCE CLUB एक दूसरे के साथ कई बार कोलैबोरेट करते हुए भी देखे गए हैं। जबकि हम बड़े लेवल पर या हायर लेवल पर जब देखते हैं SCIENCE CLUB का कॉन्स्टिट्यूशन, तो हायर लेवल पर ये स्पेशलाइज्ड ग्रुप में डिवाइड इनको कर दिया जाता है सब्जेक्ट को ध्यान में रखते हुए। अब आगे हम बात करते हैं ऑर्गेनाइजेशन क्या होता है, क्या इसका गठन है, किस प्रकार इसको कॉन्स्टिट्यूट किया जाता है, उस पर अब एक बात करते हैं। सबसे पहले ड्राफ्ट ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन जो है वो बनाया जाता है, साइंस टीचर इसे बनाता है और जो उसका क्लब का हर एक सदस्य होता है उसको इस कॉन्स्टिट्यूशन का पालन करना पड़ता है। ड्राफ्ट ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर मेन से मेन रूप से जो लिखी होती है वो क्लब का नाम होता है, उसके एम्स और ऑब्जेक्टिव होते हैं, मेंबरशिप के बारे में लिखा होता है कि फीस कितनी है, कौन कौन लोग सदस्य हो सकते हैं, एक्सपेंडिचर के बारे में, साथ ही साथ वेरियस ऑफिस बियरर्स जो होते हैं, जो भी काम करते हैं, जिम्मेदारी वाले जो कार्यकर्ता होते हैं उनके नाम होते हैं उसके अंदर और उनसे संबंधित जानकारी जो होती है वो सब इसके अंदर ड्राफ्ट ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर बनी होती है। बेसिकली रूल्स एंड रेगुलेशंस होते हैं जिसको हर स्टूडेंट को या उस क्लब के हर एक मेंबर को उनको फॉलो करना पड़ता है। Head of the institution is patron of the club and in charge teacher is sponsor.
दो मेन इंपॉर्टेंट जो पोस्ट होती हैं वो होती हैं, एक होती है पैटर्न और एक होती है स्पॉन्सर। तो पैटर्न जो होता है वो हेड ऑफ़ द इंस्टीट्यूशन या प्रिंसिपल होते हैं, जबकि जो पैटर्न स्पॉन्सर होते हैं, स्पॉन्सर जो होते हैं वो इंचार्ज टीचर या साइंस टीचर होते हैं उस पर्टिकुलर स्कूल के स्कूल के। Member should membership should be open for all science student. जो भी स्टूडेंट साइंस पढ़ते हैं वो SCIENCE CLUB में जाकर के उसकी मेंबरशिप ले सकते हैं, या ऑटोमेटिकली अदर सब्जेक्ट वो उनको ऑटोमेटिक मिलती है, लेकिन जो अदर सब्जेक्ट्स के बच्चे हैं वो भी अगर मेंबरशिप लेना चाहें तो वो उसकी मेंबरशिप ले सकते हैं। उसके लिए उनको कुछ चार्जेस या ह्यूमिलेशन होता है, कई बार फ्री भी होता है। तो वो स्कूल टू स्कूल डिपेंड करता है कि वो कॉन्स्टिट्यूशन जो है, ड्राफ्ट ऑफ़ कॉन्स्टिट्यूशन में जैसा रूल्स लिखा गया है उसी के अकॉर्डिंग उसको फॉलो किया जाता है। अब बात आती है, दो बात हमने मेन कर ली पोस्ट की, एक पैटर्न की और एक स्पॉन्सर की। इसके अलावा कुछ और कमेटी मेंबर होते हैं, एग्जीक्यूटिव जो कमेटी मेंबर होते हैं वो होते हैं chairperson, secretary, assistant secretary, treasurer, class representative, librarian, store keeper और पब्लिसिटी ऑफिसर। इनके अलग अलग काम है, क्या क्या काम है उन पर भी हम आगे चर्चा करेंगे। तो आइए उन पर बात करते हैं कि वास्तव में क्या ड्यूटीज़ होती हैं उनकी। पैटर्न और स्पॉन्सर का जो काम होता है, पैटर्न जो extend all sorts of facilities and cooperation, क्योंकि वो हेड ऑफ़ द इंस्टीट्यूशन है पैटर्न जो है, तो पैटर्न का काम होता है कि वो सभी प्रकार की फैसिलिटीज़ को प्रोवाइड कराए और अगर किसी भी तरह का कोई कॉपरेशन दूसरे इंस्टीट्यूशंस के द्वारा चाहिए आ, मिलना चाहिए या कुछ रिसोर्सेज प्रोवाइड कराने हमें SCIENCE CLUB के लिए, तो वो सब करवाने का काम पैटर्न का होता है। स्पॉन्सर जो चूँकि सब्जेक्ट टीचर हैं, साइंस टीचर हैं, वो एडवाइज़र की तरह काम करते हैं और उन्हीं की सलाह से जो क्लब है वो स्मूथ रन कर पाता है। अगली जो पोस्ट है वो है चेयरपर्सन। चेयरपर्सन जो होते हैं वो होते हैं convenes over the meeting of executive committee of the club. Chairperson उस SCIENCE CLUB की मीटिंग को ऑर्गेनाइज करते हैं कि किस मुद्दे पर मीटिंग रखी जानी है, कब रखी जानी है, वो सब चेयरपर्सन देखते हैं। सेक्रेटरी का मुख्य काम जो होता है वो आ, सारी एक्टिविटीज का रिकॉर्ड मेंटेन करना होता है और इसी के साथ साथ क्या कॉरेस्पॉन्डेंस होगा, किसको लेटर भेजने हैं, किस किस को इनवाइट करना है, किसी का गेस्ट लेक्चर रखवाना है, ये सब जो बुलाने का काम और अरेंजमेंट का जो काम होता है, सारे रिकॉर्ड को मेंटेन करने का जो काम होता है एक्टिविटीज़ के, वो सब सेक्रेटरी करते हैं। असिस्टेंट सेक्रेटरी नेक्स्ट पोस्ट है। असिस्टेंट सेक्रेटरी का जो काम होता है वो सेक्रेटरी की ड्यूटीज़ में उनकी हेल्प करना होता है, उनको असिस्ट करना होता है। तो ये दोनों मिलकर के इन इन सारे काम को पूरा करते करते हैं क्लब के लिए। ट्रेजरर नाम से ही पता चल रहा है, खजांची जो ट्रेजरर होते हैं वो फ़ीस का जो मेंबरशिप फ़ीस है या सब्सक्रिप्शंस जो भी हुए हैं उन सब का और एक्सपेंडिचर कितना हुआ क्लब के लिए, कहाँ कहाँ खर्चा किया गया, किस किस एक्टिविटी में क्या क्या जो रिसोर्सेज हैं उनके लिए पैसा खर्च हुआ, उस सब के बारे में पूरी जो जानकारी है वो ट्रेजरर के पास रहती है और वहीं से वो अलॉट करते हैं मनी को उसका पर्टिकुलर टास्क को कंप्लीट करने के लिए। लाइब्रेरियन नेक्स्ट पोस्ट है, जो कि बुक्स बच्चों को रिसोर्स मटेरियल के लिए और रेफरेंस मटेरियल के लिए बुक्स की ज़रूरत होती है तो लाइब्रेरियन भी एक मेंबर होते हैं SCIENCE CLUB का और वो बुक और लिटरेचर की पूरी व्यवस्था देखते हैं कि स्टूडेंट्स की नीड्स के अकॉर्डिंग या उनकी इंटरेस्ट के अकॉर्डिंग कौन कौन सी बुक्स या लिटरेचर साइंस से रिलेटेड लाइब्रेरी में चाहिए, वो उसकी एक लिस्ट बना करके कमेटी को देते हैं और उसके बाद उस पर एक्शन लेते हुए उनको परचेज किया जाता है। तो लाइब्रेरियन जो है वो बुक्स और लिटरेचर का काम देखते हैं। साथ ही साथ पब्लिसिटी ऑफिसर जो होते हैं, पब्लिसिटी ऑफिसर न्यूज़पेपर, मैगजीन्स, इनमें जो एक्टिविटीज़ हैं उनको पब्लिश कराने का काम या SCIENCE CLUB कौन कौन सी एक्टिविटी कब कंडक्ट करवा रहा है उसकी इन्फॉर्मेशन को पब्लिश करवाने का काम, ये सभी काम जो है वो पब्लिसिटी ऑफिसर का होता है। और मेनली ज़्यादा से ज़्यादा जो इसमें काम होते हैं वो स्टूडेंट के थ्रू वही प्रोवाइड कंप्लीट किए जाते हैं। पैटर्न स्पॉन्सर जो होते हैं प्रिंसिपल और साइंस टीचर होते हैं। इसके अलावा ट्रेज जो लाइब्रेरियन होते हैं वो लाइब्रेरी जो में जो लाइब्रेरियन है वो होते हैं। अदर जो है पोस्ट हैं वो मेनली स्टूडेंट के थ्रू फुलफिल की जाती हैं। अब आगे बात करते हैं टाइप्स ऑफ एक्टिविटीज़ की कि किस प्रकार की एक्टिविटीज़ इसके अंदर कंडक्ट कराती हैं। तो SCIENCE CLUB बेसिकली तीन तरीके की एक्टिविटीज़ को कंडक्ट कराता है। पहली वर्कशॉप एक्टिविटी, दूसरी कलेक्शन एक्टिविटी, तीसरी सोशल एक्टिविटी। वर्कशॉप एक्टिविटी नाम से पता चल रहा है, जो वेरियस टाइप की वर्कशॉप एक्टिविटीज़ हैं इनके through working non working models बनाना, चार्ट बनाना, डायग्राम, टीचिंग लर्निंग मटेरियल जो है इन सबको प्रिपेयर करने का काम वो सब वर्कशॉप एक्टिविटी के अंदर किया जाता है। यानी SCIENCE CLUB के अंदर आप डिफरेंट टाइप के मॉडल्स और चार्ट्स, डायग्राम्स इन सबको प्रिपेयर करते हो तो वर्कशॉप एक्टिविटी होती है। दूसरा होता है कलेक्शन एक्टिविटी। कलेक्शन एक्टिविटी में कोई आपको बनाकर कुछ नहीं करना होता, बल्कि चीज़ों को कलेक्ट करके आपको SCIENCE CLUB में रखना होता है। तो ये इसमें वेरियस टाइप के स्पेसिमेंट्स, सैंपल ऑफ सॉइल्स और ओर्स के सैंपल जो हैं हमारे मिश्र धातु हैं, खनिज हैं, उन सब के डिफरेंट एलिमेंट्स के जो सैंपल्स हैं वो, या various samples of polymers, natural polymers, artificial polymer, इन सब के टाइप्स या वेरियस टाइप के fertilization, fertilizers, drugs of different families, rocks, stone, leaf, seed etcetera, जो साइंस से related botany, zoology, physics, chemistry, इनसे रिलेटेड जो भी चीज़ें हम कलेक्ट करके क्लब के अंदर रख सकते हैं, तो जिनको देख करके कुछ इन्फॉर्मेशन बच्चा ले सके, वो सब कलेक्शन एक्टिविटी के अंतर्गत आती हैं। तीसरी एक्टिविटी होती है सोशल एक्टिविटी। सोशल एक्टिविटी में जो मेनली है वो परफॉर्म की जाती हैं एक्टिविटीज़ और इसके अंदर फील्ड ट्रिप्स आती हैं। बेसिकली जो फील्ड ट्रिप्स है बच्चों को या तो साइंटिफिक जू में या बॉटनिकल गार्डन में, प्लेनेटोरियम में या साइंस सेंटर ऐसी जगह पर ले ले जाया जाता है। साइंस एग्जीबिशन, SCIENCE CLUB या ओपन डिस्कशंस होते हैं, डिबेट्स होती हैं, उन सब में जहाँ बच्चा सोसाइटी में रहकर अपने आप को शो कर पाए, इंटरेक्ट कर पाए, अपनी साइंटिफिक नॉलेज को शेयर कर पाए, ऐसी जो एक्टिविटीज़ हैं वो सब सोशल एक्टिविटीज़ के अंतर्गत आती हैं, जिसमें डिफरेंट टाइप के डेज जो स्पेशल डेज हैं, जैसे साइंस डे, एनवायरनमेंट डे, इन सब का सेलिब्रेशन हो गया, या कोई साइंस से रिलेटेड क्विज ऑर्गेनाइज कराई गई है, या जो सेलिब्रेट किया गया है डिफरेंट साइंटिस्ट के बर्थडे को कब सेलिब्रेट करना है, कब किसका बर्थडे आता है, उनका क्या कंट्रीब्यूशन रहा है साइंस के फील्ड में, इन सब की अगर हम बात करते हैं तो वो सब सोशल एक्टिविटी के अंतर्गत आता है। इसमें लेक्चर भी ऑर्गेनाइज कराए जा सकते हैं, डिफरेंट टाइप के प्रोग्राम्स भी ऑर्गेनाइज कराए जा सकते हैं, या सेमिनार सिंपोजियम भी ऑर्गेनाइज कराए जा सकते हैं। बेसिकली ये एक्टिविटीज बेस्ड प्रोग्राम होता है जो सोशल एनवायरनमेंट में या सोसाइटी के बीच में कराया जाता है, जिसमें ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट से ज़्यादा से ज़्यादा लोग इन्वॉल्व हो सकें। अब आगे बात करते हैं फंक्शंस ऑफ SCIENCE CLUB की, कि SCIENCE CLUB क्या काम करता है। तो certain activities can be selected by the members of the club according to available sources. जो पहला काम होता है, आपके पास जितने रिसोर्सेज हैं उन रिसोर्सेज के आधार पर मेंबर सेलेक्ट करते हैं कि आप कौन कौन सी एक्टिविटीज कंडक्ट कर सकते हैं। साथ ही साथ साइंस एग्जीबिशंस को, फिल्म शोज को या साइंस फेयर्स हो, इनको ऑर्गेनाइज करवाना, इनको अरेंज करने का काम करता है SCIENCE CLUB. इसके अलावा science discussion, debate, essay writing, guest lecture, इन सब चीज़ों को अरेंज करता है। और arranging the science excursion and visits, field trips जो होती हैं साइंस से रिलेटेड, वो भी ऑर्गेनाइज SCIENCE CLUB के थ्रू कराई जाती हैं। कंडक्टिंग वर्कशॉप, हमने देख लिया वर्कशॉप एक्टिविटीज़ के अंदर डिफरेंट टाइप की एक्टिविटीज़ हैं, नॉन टीचिंग या टीचिंग मॉडल बनाना या टीचिंग लर्निंग मटेरियल को प्रिपेयर करना, चार्ट बनाना, मॉडल बनाना, ये सारी चीज़ें जो हैं इनसे रिलेटेड जो है वर्कशॉप कंडक्ट कराने का काम भी SCIENCE CLUB करता है। स्पेशल डेज, साइंस डे या साइंटिस्ट का बर्थडे या आपका एनवायरनमेंट डे, इन सारी चीज़ें जो साइंस से रिलेटेड डेज हैं उन सब का सेलिब्रेशन करने का काम करता है। इसी के साथ साथ collecting, mounting and preserving the specimen, जो स्पेसिमेंट्स हैं उनको कलेक्ट करके प्रादर्श लेकर के एनवायरनमेंट्स में, भले ही वो पेड़ पौधों से संबंधित हो चाहे जीव जंतु से संबंधित हो, उन सबके सैंपल लेकर के उनको कलेक्ट करके उनको माउंट करके प्रिजर्व जो करके रखा जाता है, स्कूल के लिए सेफ रखा जाता है ताकि आगे आने वाले बच्चे, आगे आने वाली क्लासेस उसके उनको देख करके कुछ सीख पाएँ, तो वो सब भी SCIENCE CLUB की एक्टिविटीज़ के अंतर्गत आता है। अब बात करते हैं इसका मीटिंग का शेड्यूल कैसा होता है। तो रेगुलरली मीटिंग होती है इसकी वीकेंड्स पर, लेकिन वो स्कूल के स्कूल आवर्स के बाद में कंडक्ट कराई जाती है। और मीटिंग्स जो है वो या तो वीकेंड्स पर होती है या किसी पर्टिकुलर डे को डिसाइड कर लिया जाता है। जनरली ये वीकेंड ही होता है क्योंकि उसके बाद बच्चों को एक दिन का गैप मिल जाता है अगर बच्चे छुट्टी के बाद रुकते भी हैं तो। तो जनरली जो इसकी मीटिंग है, रेगुलर मीटिंग, वो वीकेंड्स पर रखी जाती हैं।
और कभी कभार ऐसा भी हो सकता है कि जो प्रेसिडेंट है या चेयरपर्सन है, वो चेयरपर्सन इमरजेंसी मीटिंग को कॉल करे या किसी एक्टिविटी को तुरंत कंडक्ट करवाना है, कोई लेक्चर है या कोई वर्कशॉप इमीडिएट बेस पर आपको कंडक्ट करवानी है तो साइंस जो जो सेक्रेटरी है या जो चेयरमैन है वो SCIENCE CLUB की मीटिंग को बुलाता है और उस एक्टिविटी को कंडक्ट कराने के लिए पूरा उसका प्रोफार्मा तैयार करते हुए उस एक्टिविटी को कंडक्ट कराया जाता है। तो ये आज का एक छोटा सा टॉपिक था SCIENCE CLUB के बारे में, जिसमें हमने इसकी पूरी कॉन्स्टिट्यूशन से लेकर के इसके मेन फंक्शंस और इसके ऑफिस बियरर्स इन सब के बारे में बात की। आ, मैं आशा करती हूँ टॉपिक आपकी समझ में आया होगा। आ, किसी दूसरे टॉपिक के साथ जल्दी फिर मुलाकात होगी। धन्यवाद।